दोस्तों, यहां पर काफी excitement वाली news आ रहे है, शायद आप अपने desk से उछल जाओगे, यह वाली news सुने के, हुआ क्या, अगर मैं आपसे यह बोलू, भाई, free of cost में आपको PC मिल जाएगा, अच्छा ठीक ठाक, और उसको आप चला भी सकते हो, बस करना क्या होगा, आपको Microsoft वाली यह चीज करने जा रहे है, इन्होंने अपना एक नया business module आप बोल सकते हो, open कर दिया, और बहुत जल्दी आपको यह चीज़े देखने को दिख जाएगी, आज थोड़ा जो leak week निकल के आया रिसेंटल, मैं खुद हरान हो गया, क्योंकि देखो at the end चीज तो बड़ी सबसे पहले तो यह लोग service क्या use करने वाले है, क्योंकि देखो, मैं जैसा बता रहा हूँ, आपको PC प्रोवाइड करेंगे, आपको add दिखाएंगे, तो ऐसा तो नहीं है कि घर घर जाके PC सबको दे रहे है, वो वाला scene यह पे नहीं है, यह लोग use करने वाले Windows 365, एक साल पह करो, editing हो गया, gaming हो गया, जो आपका मन करें, requirement की इसाब से charges रहते हैं, और काफी लोग आज के time पे Cloud PC Windows 365 यूज़ करें, अच्छा भी है, सही है, अगर आपको usability है, आपको जरुवत है, तो आप ले सकते हो, तो इसी का use Microsoft वाले करने वाले, तो actually scene support क्या है, अगर थुदा clear cut कर के बताओं कैसे आपको low-end PC मिलेगा, तो simple सी चीज़ है, यही आपका Windows 365 है, इसमें एक latest plan एड हो जाएगा, जहां पे आपको medium end type का PC ये लोग provide करेंगे, अच्छा देखो यार, completely free नहीं होने वाला है, यहां पे आपको advertisement तो दीखनी पड़ेगी, बिल्कुल advertisement तो है वहां प तो इसका सबसे अच्छा तरीका का है, subscription के price थोड़े कम कर दीए, और advertisement शालू कर दीए, क्योंकि at the end आपके ads से तो earning होई दीए, यह basically इनका completely print रहने वाला है, तो खुद आप assume करके देखो, आपको 1200, जितना भी price रहता है, एक कम range में रहेगा, ज्यादा पैसे नहीं लेंग यह ऐसा कुछ हो सकता है future में, क्योंकि देखो यह लोग ने Windows 365 को काफी ज्यादा exposure दिया, आप देखोगे ध्यान से, पहले इनोंने taskbar में उसो add कर दिया, कि directly आप switch कर सकते हो, यह यह चीज अफिलेबल हो गई, यह आई बटन पर वीडियो भी देख सकते हो, यह feature बहुत तक यह लोग यह cloud PC future की चीज़, आप समझी रहे हो, future में ऐसा PC बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि जाहतरा लोग cloud base में जाएंगे, तो उस समय के लिए यह सब चीज़ अभी से plan कर रहे है, मस्त है, बागी देखो अगर इनका यह subscription प्लस advertisement वाला plan अच्छा चलता है, खुद assume करके और इनका यह सही रहता है, तो शायद आपको future में सिर्फ advertisement भी देखने को दिख जाएंगे, वो उमीद कम है, बढ़ा उमीद रख सकते हैं, क्योंकि यह भी तो आमने सोचा नहीं था, यह ऐसा कुछ हो सकता है, देखो subscription का सीधी बात है, प्राइस आपको कम तो देखने को द जो कि अब अब और ओफीशली अभी online website पे लोगों ने clue पूरी तरीके से इनको match वोच कर रहा है, यह officially अभी कुछ announcement ने हुई है, यह जो details लिकलते है, leeks निकलते है, job posting निकलते हैं, जो जो पोस्टिंग इन सब चीज़ों से, वहां से conclusion लिख ले है, वहां से conclusion लिकला है, औ कि आप यह चीज़ रीडाउट कर सकते हो, मैं कुछ का कोशिश करूँगा, description में link वे दू, आप और detail में पढ़ सकते हो, तो यह पूरा scene है, मैं काफी excited हूँ भाई, advertisement वाली windows 11 चलाने को, बागी चलो यह इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आयो है तो बिल्कुल भाई